Hello everyone and welcome back to the channel. आज हम बनाने वाले हैं राजस्थान का बहुत ही फेमस mirchi vada, जो कि बनाना बहुत आसान है और टेस्ट में ये बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए फिर ज़्यादा देर नहीं करते हैं और देखते हैं कि ये हमने बनाना कैसे है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो हमें ले लेनी है ये बड़ी वाली मोटी मिर्च। आराम से मार्केट में अवेलेबल है, इस सीज़न में तो हर जगह ये मिल जाती हैं। तो ये वाली मिर्च लेनी है। उसके बाद इसको बीच से इस तरीके से हमें कट कर लेना है। फिर उसके बाद दोनों अंगूठों की मदद से इसको हमें थोड़ा सा ऐसे खोल लेना है और इसके अंदर जो भी सीड्स हैं ना वो सारे निकाल लेने हैं। तो चाहे तो आप स्पून में बैक साइड से निकाल लीजिए या फिर आप इस तरीके से जो नाइफ़ है, चाकू है, उससे भी आप निकाल सकते हैं। जितने भी सीड्स हैं सबको हमें एकदम साफ़ करके निकाल देना है, ठीक है ना। ऐसा भी हो सकता है कि ऊपर से हल्की सी मिर्च टूट जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस हमें क्या करना है, हमें सीड्स निकालने हैं। अगर ऊपर से थोड़ी सी मिर्च टूट भी जाए तो कोई बात नहीं, ठीक है। सारी मिर्चों के हमें इसी तरीके से अब सीड्स निकाल के सारी मिर्चों को खाली कर लेना है। इसके बाद हम जाएंगे नेक्स्ट स्टेप में। तो अब हमें बनानी है जो फिलिंग है। तो कोई भी एक पैन लेके उसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसके बाद इसमें हम डालेंगे ज़ीरा आधा चम्मच। ज़ीरा जब ब्राउन हो जाएगा, क्रैकल करना शुरू हो जाएगा हमारा, उसके बाद इसमें हमें डालना है प्याज। प्याज को एकदम बारीक काटा है मैंने, एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का। प्याज को बारीक काट लेंगे और इसको हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब प्याज को हमें कुक कर लेना है थोड़ी देर। जब प्याज हल्का सा आपका ट्रांसपेरेंट होना स्टार्ट हो जाएगा तो उस टाइम पे ना आप क्या करिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दीजिएगा। अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट मेरे पास बना हुआ था, मैं थोड़ा सा वो डाल रही हूँ, ठीक है। तो ये थोड़ा सा पेस्ट डाल दीजिएगा। अगर ये ना हो तो आप एकदम बारीक चॉप करके लहसुन अदरक भी डाल सकते हैं और मिर्ची ऑप्शनल है, ठीक है ना। इसको मिक्स कर देंगे। अब इसके बाद इसमें हमें डालने हैं आलू। चार से पाँच आलूओं को उबाल लीजिएगा, उसका छिलका निकाल लीजिएगा और उसको मैश कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब इसमें हम आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद अब इसमें जाएगा सबसे पहले तो नमक। अपने स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डाल दीजिएगा। नमक डालने के बाद डालेंगे इसमें हम हल्दी पाउडर। इसके बाद फिर डालेंगे हरा धनिया, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा और फैंसी मसाले नहीं यूज़ करती हूँ। अगर आपने मेरी बाकी रेसिपीज़ भी देखी होंगी तो मैं सिंपल सिंपल चीज़ों से आपको रेसिपी बनाना बताती हूँ। अब बस इसको मिक्स कर लेंगे। हमारा फिलिंग का मसाला एकदम तैयार है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसको भी हम प्लेट में रख लेंगे।
तो अब नेक्स्ट स्टेप में हमें ये जो मिर्च है इसमें ये मसाले की फिलिंग करनी है। मिर्चें यहाँ पे मैंने सारी सीड्स निकाल लिए थे अंदर से। अब मिर्चों को हमें ऐसे खोलना है और जो ये हमने आलू की फिलिंग बनाई है इसको हमें इसके अंदर डाल देना है इस तरीके से। स्पून से करना है स्पून से करिए, अगर आपको हाथ से ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है तो आप ये हाथ से कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आपको फिल कर लेना है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, थोड़ा सा मसाला अपनी हथेली में लेके इसको थोड़ा सा हम फ्लैट करेंगे। फ्लैट करने के बाद इसको हम मिर्ची के ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। बिल्कुल पतली लेयर लगानी है हमें, बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं लगानी है, एकदम पतली लेयर लगानी है। ये हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इसको बाद में जब हम बेसन से कोट करें तो बेसन ना इसमें रुक जाए, क्योंकि अगर हम सिर्फ मिर्ची ऐसे करते हैं तो कई बार ना बेसन अच्छी तरीके से कोट नहीं कर पाता और कहीं ना कहीं से मिर्ची से वो निकल जाता है। तो इसलिए इसको हम आलू से इस तरीके से कोट करेंगे। ये बहुत इजी है, आराम से हो जाएगा आपसे। बस आपको जो मिर्ची है उसका ऊपर वाला जो हेड में डंठल होता है उसको पकड़ना है और उसको पकड़ के आप इस तरीके से पूरी मिर्ची को कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सारी मिर्च को ऐसे ही तैयार करके रख लेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, आपको लगेगा कि मिर्ची के ऊपर आलू नहीं चिपक रहे हैं, तो कोई बात नहीं, एक से दो बार ट्राई करिएगा, हो ही जाएंगे। इस चीज़ में एक चीज़ और आपको ख्याल रखनी है कि आलू का मसाला बहुत ज़्यादा पतला ना हो। मेरा मतलब है आलू बहुत ज़्यादा बॉईल ना हो जाए। कई बार होता है आलू ज़्यादा बॉईल होके ना एकदम पतले पतले से हो जाते हैं। अगर वैसे होंगे फिर आपके आलू अच्छी तरीके से नहीं चिपकेंगे, ठीक है ना। तो आपको आलू का जो मसाला है वो बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, ठीक है। इसी तरीके से अब हम सारी मिर्च को कोट कर लेंगे। इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप में। तो यहाँ पे एक हम बाउल लेंगे, बाउल थोड़ा सा बड़ा लीजिएगा। उसके बाद उसमें जाएगा बेसन। यहाँ पे मैं डेढ़ कप के करीब बेसन डाल रही हूँ। बेसन डालने के बाद यहाँ पे जाएगा नमक, थोड़ी सी जाएगी लाल मिर्च, फिर जाएगा धनिया पाउडर। यहाँ पे पिसा हुआ धनिया पाउडर है ये, तो पिसा हुआ धनिया पाउडर डालेंगे। अदरक लहसुन और मिर्ची का जो पेस्ट मैंने बनाया हुआ है वो थोड़ा सा डालेंगे। आप कद्दूकस करके भी लहसुन और अदरक को डाल सकते हैं। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और इसका हम एक बैटर बना लेंगे। जैसे आप नॉर्मल पकौड़ों का बैटर बनाते हैं बस वैसे ही इसको हमें बनाना है। एक साथ बहुत ज़्यादा पानी इसलिए नहीं डालती हूँ क्योंकि कई बार पतला हो जाता है, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हम पानी डालेंगे और इसको विस्कर से चला लीजिएगा ताकि इसमें लम्स कोई भी ना रह जाए, ठीक है ना। ये एकदम ही स्मूथ होना चाहिए। तो बढ़िया सा हम ये जो अपना बेसन का बैटर है वो बना लेंगे। इसके बाद जब ये अच्छे से आप मिक्स कर लेंगे फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, ठीक है। बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, एक चौथाई चम्मच के करीब बेकिंग सोडा डाल के इसको हम मिक्स कर लेंगे। और बस अब हमारा जो कोट करने के लिए बैटर है वो भी एकदम तैयार है।
ठीक है ना, कंसिस्टेंसी आपने देख ली, बस ऐसी ही इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब इसके बाद ये जो मिर्ची है हमने तैयार करके रखी थी, ऊपर डंठल से पकड़ेंगे, इसको इस तरीके से कोट करेंगे। डंठल से पकड़ के ही आप इसको कोट करिएगा और जब ये अच्छे से कोट हो जाएगी तो इसको हम उल्टा पकड़ लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से पकड़ के और फटाफट से इसको हम गरम तेल में डाल देंगे। इससे क्या होता है कि बेसन बहुत अच्छी तरीके से हर जगह लग जाता है और इधर-उधर हमारी उंगलियों के निशान भी नहीं आते हैं अगर हम ऊपर डंठल से पकड़ के इसको डालते हैं तेल में तो, और बहुत अच्छा शेप आता है। अब बस इसको हम पहले तो हाई फ्लेम में जब तेल अच्छे से गर्म होगा तब डालेंगे और जब इसको एक बार हम टर्न कर लेंगे उसके बाद गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। क्यों? क्योंकि अंदर से मिर्च का पकना भी ज़रूरी है, ऊपर एक आलू की कोटिंग है, बेसन की कोटिंग है, तो अंदर तक मिर्च पक जाए इसके लिए हमें गैस का फ्लेम लो कर देना है। लो फ्लेम में इसको हम पकाएंगे जब तक ये बढ़िया सी गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। ठीक है, अब आप देख रहे हैं कितना बढ़िया शेप आया है मिर्च का, एकदम गोल गोल जैसे मार्केट में मिलती है बिल्कुल वैसा शेप आएगा आपका। तो ये देखिए बस जब ये ऐसे हो जाएंगी तो उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। कोई भी किचन नैपकिन में निकाल लीजिएगा आप इसको, और बढ़िया सा हमारा mirchi vada बनके एकदम ही तैयार है। तो होप ये आज की रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.